कल दीपावली का त्योहार था, लोग खुशियों के साथ दीपावली का पर्व मना रहे थे, लेकिन इस खुशियों के बीच लोग शायद ये भूल जाते हैं कि सरकार द्वारा पटाखे पूरी तरह से बैन हैं। उसके बावजूद भी चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो नोएडा हो, गाजियाबाद हो, फरीदाबाद हो, गुरुग्राम हो, यहाँ पर लोगों ने खूब आतिशबाजियां की और उसका असर ये हुआ कि आज दम घुट रहा है। स्थिति भयावह है, दृश्य भयावह है। सुबह जब लोग सोकर उठे और अमूमन जो लोग मॉर्निंग वॉक करते हैं, जब वॉक पर निकले तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। लोगों को ठंड महसूस हो रही थी, लेकिन दिख कुछ नहीं रहा था। लोगों को लगा कि वो कोहरा है, वो कोहरा नहीं था, वो था ये पॉल्यूशन जो लगातार बढ़ रहा है। हर साल दिवाली पर लोग खूब आतिशबाजी करते हैं और खूब पटाखे जलाते हैं। उसके बाद ये स्थिति हो जाती है कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं नज़ारा कितना भयावह है, स्थिति कितनी भयावह है। बहुत ही सुंदर ये नज़ारा हुआ करता था, लेकिन आज ये स्थिति आप देखिए, AQI लेवल जो है वो नोएडा का, क्योंकि हम नोएडा में मौजूद हैं, तो वो बहुत ज़्यादा गंभीर श्रेणी में पहुंच चुका है। और सिर्फ नोएडा ही क्यों, अगर बात गाजियाबाद की की जाए, दिल्ली की की जाए और या फिर गुरुग्राम फरीदाबाद की की जाए, तो वहां पर भी ऐसे हालात हैं। लोग डर रहे हैं घरों से बाहर निकलने के लिए। अगर बात की जाए सुबह नौकरी पेशा लोगों की, तो जब लोग नौकरी पर आए तो उनकी आंखें जल रही थी, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, क्योंकि ये प्रदूषण लगातार लोगों को अपनी चपेट में ले रहा था। ऐसे में हम आपसे विनती करते हैं कि आपके घर में अगर बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं या फिर आप खुद हैं, बेवजह बाहर ना निकले। सरकार ने जो नियम बनाए थे उन नियमों को नजरअंदाज कर दिया, उसका असर आप पर पड़ सकता है। अगर आप जिम्मेदार हैं और चाहते हैं कि देश जो है और जो इलाके हैं जहां पर सबसे ज्यादा प्रदूषण है वो खुली हवा में सांस ले सके, तो आप अभी तो फिलहाल बेवजह बाहर मत निकलिए। अपने बच्चों को, बुजुर्गों को और आप खुद अगर बहुत जरूरी है तो ही बाहर निकलें, और अगर बाहर निकल रहे हैं तो मास्क जरूर लगाएं, क्योंकि प्रदूषण इतने खतरनाक स्तर पर है कि आपको कई गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। हर साल ऐसी तस्वीरें हम देखते हैं, लेकिन लोग शायद ये मानने के लिए राजी नहीं होते कि प्रदूषण से कितनी गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। नोएडा की तस्वीरें ऐसी हैं कि आसपास की जो इमारतें हैं वो बिल्कुल नजर नहीं आ रही हैं, धुंधली नजर आ रही हैं, और ये जो प्रदूषण में दूषित हवा है, जो जहर घुल रहा है, वो लोगों के अंदर जा रहा है। लोग इसी जहर में सांस लेने कर मजबूर हैं, और ये मजबूरी इतनी है कि काम इतने ज्यादा हैं, लोग नौकरी पेशा हैं, वो बाहर निकल ही रहे हैं।
कुछ कोरोना का खतरा, कुछ डेंगू का खतरा और अब ये बढ़ता प्रदूषण जो कि पूरी तरह से हवा में जहर घोल रहा है। लेकिन लोग हैं वो मानने के लिए तैयार नहीं हैं। पहले ये कहा जा सक-, जाता था कि हर साल पराली जलाई जाती है, जिसकी वजह से दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद या आसपास के जो इलाके हैं वहां पर प्रदूषण का लेवल बहुत ज्यादा हो जाता है। देखिए, पराली तो जलाई जाती है, लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये साफ तौर पर हिदायत दी गई है कि पराली नहीं जलाई जाए। राज्य सरकारें इसकी जिम्मेदारी लें और राज्य सरकारों ने जिम्मेदारी भी ली, लेकिन आम लोग जो पढ़े लिखे लोग हैं, देखिए अगर उन किसानों की मैं बात करूं, उनकी बात मैं नहीं कर रही हूं, वो किसान तो पराली जलाते हैं जो कि उनकी मजबूरी कई बार हो जाती है, लेकिन जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो उसी सोसाइटी में रहते हैं, जो पॉश कॉलोनी में रहते हैं, वो भी इतने नासमझ हो जाते हैं कि आतिशबाजियों में ये भूल जाते हैं कि अगले दिन आपका सांस लेना दूभर हो सकता है। मानने के लिए राजी नहीं होते कि इस प्रदूषण से आपकी जिंदगी को, आने वाली पीढ़ी को कितना खतरा हो सकता है। लगातार सरकार अपील कर रही है कि आप प्र-, प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए या फिर जो पर्यावरण ज-, लगातार दूषित हो रहा है इसको सही करने के लिए एक पेड़ जरूर एक साल में लगाएं, लेकिन लोग कहीं ना कहीं नासमझ दिखाई देते हैं। तो लोगों से News World India ये अपील करता है कि त्योहार मनाएं, आतिशबाजी करें, लेकिन ग्रीन पटाखों के साथ, ना कि ऐसे पटाखे जो हवा में जहर खोल दे, क्योंकि आने वाली पीढ़ी इसके लिए आपको जिम्मेदार ठहरा सकती है। कैमरा पर्सन राहुल चौहान के साथ मैं काजोल नारायण।